हेलो दोस्तों आज हम लोग कंट्रोल वाल सेलेक्शन के बारे में बात करेंगे तो आई होप कि ये वीडियो आपको कंट्रोल वाल के ऊपर काफी साथे कंसेप्ट को क्लियर भी करेगा तो चलिए बात करते हैं कंट्रोल वाल सेलेक्शन इंफर्मिशन में तो सबसे पहले हम ल यू विल बी कंट्रोलिंग इस वाटर नेचुरल गैस और एनी ओयल और एनी सलड़ी किस टाइब का लिक्विड और प्रोसेस है जिसको आप कंट्रोल करना चाहते हैं उसके बाद हम लोग बात करते हैं टेंपरेचर अफ्लूइड मेंस कि वाट इस देंपरेचर 14 दिग्री फोरन नाइट और सल्सियस दो सलो कि वहां पता चलता है कि हमारा वाट सीनारियोमें तर्फिंपरेचर क्या होता है क्यों करते होता है जो मैकिसिमम् सेनारियोमें उसको सबसे करना होता है जब भी हम लोग साइजिंग और सेलेक्शन की बात करते हैं विस्कोसीटी अफ फ्लूइड मतलब जो फ्लूइड हम लोग ले रहे हैं प्रोसेस में उसकी विस्कोसीटी क्या है स्पेसिफिक रेविटी क्या है flow capacity of the control wall is very important तो हमनों का maximum और minimum flow consider करना होता है control wall की sizing में क्यों करना होता है क्योंकि हमनों का minimum opening और maximum opening देखना होता है कि minimum flow पे कितनी opening है और maximum flow पे कितनी opening है it is also mentioned that minimum opening should be not less than 10% or 20% maximum opening should not be more than 80% like that at maximum flow तो इस चीज़ को देखते हुए हमनों को flow capacity भी देखना होता है कि इसके बद inlet pressure at wall कि what is the inlet pressure at the wall what is the outlet pressure at the wall ठीक है तो इनलेट और outlet pressure देखना होता है उसके परद pressure drop देखना होता है कि कितना होता है और pressure drop at setup मतलब कि completely setup है तो उसके मीं pressure drop हमारा कितना है noise का label क्या रहेगा वो चीज देखना होता है ठीक है डिग्री ओफ सूपर हीट और एग्जिस्टेंस ओफ फ्लैशिंग इफ एनी अगर कोई इस तरह का सूपर हीट और फ्लैशिंग है तो उसको देखना होता है ठीक है उसके बाद इनलेट आउटलेट पाइपलाइन साइज एंड शेडूल भी ह इसके बाद बात करते हैं बटनेट minimize का तो बड़ी का मेटीरियल जेनरीव कहारी स्टेर रिकौाइट बटन गड़ी मेर एंड लगाए होग तो वो वह चीज डिपेंड करतामना पाइपलाइन जिसमें पर पाइप लाइन पाइप स्पेसिफिकेशन कई बार यह भी बोलिया जाता है कि पीमस के कोडिंग होता है कई बार एक बार पाइप लाइन से थोड़ा अपग्रेड़ भी हो जाता है अगर हमारा इस्ट्रुमेंट यह उसकेस में फैल या फिल चाहिए यह रिटर्न लॉट्विकेशन शाहिए तो कौन सा पोजिशन चाहिए थी हमें प्रोसेस जिस्टिफाई करता है कि in the event of failure of the instrument here what is the status of the wall they want okay instrument air availability state whether the wall required in instrument here or not okay wall type number okay only when required by the manufacturer wall का size wall body construction कैसा होगा तो wall का body construction में क्या हम लोग angle wall लेंगे double port wall लेंगे butterfly लेंगे which kind of the wall लेंगे wall port size state desired wall trim material required means what kind of the trim material means inside wall के trim material किस तरह का होगा यह हम लोग क्या लेंगे इस चीज के बारे में बात करते हैं after that flow action state weather flow will tend to open wall or close wall okay actuator की sizing क्या रहेगी तो actuator का size हम लोग करते हैं as per the required state size of the actuator required for the control wall bonnet के style क्या रहेगा extended bonnet रहेगा या लो रहेगा या सील रहेगा क्या रहेगा वालो की packing material क्या रहेगी इसके बारे में बात करते हैं वालो की packing material भी हमारे जो है वो डिपेंड करती हमारे process fluid के pressure और temperature के ऊपर और उसके nature of the fluid के ऊपर भी ठीक है वालो में other accessories क्या कि हमें लेना है hand wheel लेना है positioner लेना है limit switch लेना है solenoids लेना है क्या लेना है इसका भी हमनों को ध्यान रखना होता है तो यह यह जो 27 points मैंने आपके साथ discuss किया है these all points are very very important while you are going to select any control wall and going to do the sizing of any control wall हमारे channel पे आप बने रहे हैं we will share again and again various informative video to you to upskill your knowledge thank you very much